नमस्कार दोस्तों आप सभी का एक बार फिट से बहुत बहुत स्वागत है करियर बिट किस फैमली में दोस्तों आज दिनांक 18 दिसंबर 2018 को यूपीटेट 2018 मामले में सुनवाई होनी थी क्या कुछ हुआ है आज पूरे कोट में पूरा डिटेल में इस वीडियो में बात करूँगा तो यदि आप भी यूपीटेट 2018 और आगामी 79,000 सहायक अध्यापकों की भरती जैसे मुद्दों से प्रभावित हो रहे हैं तो इस वीडियो के किसी भी पार्ट को बिना इसक्रिट के वए बने रहे हैं करियर बिट के इस चैनल पर आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोग को याद दिला दूँ कि यदि आप करियर बिट के इस चैनल पर नहीं है तो कृप्या इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल की आइकन को भी प्रेस कर देज़ेगा ताकि जब भी किसी नय अपडेट के लिए मैं वीडियो बनाऊ तो उसका नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके और अगर आपने इसे पहले से सब्सक्राइब कर रखा है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों जैसा कि आज केस को फाइनल करने की बात चल रही थी लेकिन आज केस फाइनल नहीं हो पाया है और इसकी अगली सुनवाई और माननिये इलाहबद हाई कोट के जज ने इसपश्ट कर दिया है कि अगली सुनवाई जो कि कल दिनांक 19 दिसंबर 2018 की सुबह लगभग 10 से 11 बजे के बीच में होगी उस दिन इस केस को फूल अन फाइनल कर दिया जाएगा दोस्तों अब यह इसलिए भी इसपश्ट हो गया है कि कल फाइनल हो जाएगा क्योंकि कोट की छुट्टी होने वाली है और अगामी 79,000 सहायक अध्यापकों की भरती के लिए रेजिस्ट्रेशन की लाश्ट दिती 20 दिसंबर 2018 है और अगर इसकी सुनवाई 20 दिसंबर से पहले नहीं हो पाती है तो निश्ची तोर पर लगभग 1,500,000 से अधिक अभियर्थी ऐसे हैं जो यूपी टेट 2018 में 2 या फिर 3 या फिर 4-5 नंबर से रुक रहे हैं और अगर इस केस में कुछ भी फैसला उनके फेवर में आता है तो देड़ से 2,000,000 अभियर्थी ऐसे हैं जो अगामी 79,000 सहायक अध्यापकों की भरती में फॉर्म भरने से वन्चीत रह जाएंगे अगर इस केस का फैसला उनके फेवर में आता है तो दोस्तों, अब आप लोग इसके लिए पूरी तरीके से निश्चिंथ हो जाईए कि कल इस केस का पूरा फैनल डिसीजन आजाएगा कि क्या कुछ हो ना है दोस्तों, यह ही तो हो गई बात की आपका फैनल डिसीजन कब तक हो सकता है अब बात कर लेते हैं कि आज दिनांक 18 दिसंबर 2018 को इस केस में क्या हुआ तो दोस्तों मानेनिये इलहाबाद हाई कोर्ट के जज ने दोनों तरफ की दलीलों को सुना और जो विवादित प्रशन थे जिनमें एक प्रशन के दो दो आप्शन PNP ने अपने रिवाइट एंसर की में दिये हैं उन विवादित प्रशनों पर अभी कुछ भी इसपष्ट नहीं हो पाया है और निश्ची तोर पर अगर ये विवादित प्रशनों का मसला सॉल्व नहीं होता है तो इसका फायदा बेजिजक कैंडिडेट्स को दिया जाएगा और ऐसे अभीर्थी जो की दो या फिर तीन नंबर से बच गये हैं यूपीटेट 2018 की परिक्षा में शफलता पाने से उनके लिए बहुत एक अच्छा कदम होगा और लगभग डेड़ से 2 लाख अभीर्थियों को और भी मौका मिल सकता है कि वह अगामी 79,000 सहायक अध्यापकों की भरती में भी शम्मलित हो पाए यूपीटेट 2018 की परिक्षा में शफल होते हुए तो दोस्तों अगर इस केस का फैसला कल कैंडिडेट्स के फिवर में आता है तो निश्ची तोर पर अगामी 79,000 सहायक अध्यापकों की भरती के लिए रेजिट्रेशन की डेट 20 December से आगे बढ़ाई जा सकती है क्योंकि आप लोगों ने देखा होगा कि सर्वर ठीक से वर्क नहीं कर पा रहा है और कैंडिडेट्स अपना फाइनल प्रिंट आउट और फॉर्म का रेजिट्रेशन करने जैसे और फी पेमेंट जैसे समस्याओं से जूज रहे हैं तो निश्ची तोर पर डेट का बढ़ना तै हो जाएगा अगर यूपीटेट 2018 की परिक्षा में डिसीजन कैंडिडेट्स के फिवर में आता है दोस्तों आज की सुनवाई में जो केस का रुख रहा वह सभी कैंडिडेट्स के फिवर में ही दिखा और ऐसी उमीदे लगाई जा रही है कि कल जो भी फैसला आएगा उसमें दो से तीन नंबर से अभियर्थी जो पीछे रह जा रहे हैं सफल होने में उनके लिए एक बहुत अच्छी ख़बर ले करके आएगा तो दोस्तों करियर बिट की यहाँ फैमली भी उमीद करती है कि कैंडिडेट्स के फिवर में ही फैसला आए और डेड़ से दो लाख और भी अभियर्थियों को मौका मिले कि वह अगामिंग 79,000 सहाएक अध्यापकों की भरती में भी समलित हो पाएं दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही उमीद करता हूँ आप लोगों को यह अपडेट पसंद आई होगी अगर इस वीडियो में कुछ भी अच्छा लगाओ तो क्रिपेस से लाइक कर दें और ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट्स के लिए बने रहें करियर बेट के इस चैनल के साथ धन्यवाद